So hello everyone, welcome back to Ozone Classes. A very good afternoon to all. एक बार झटपट से बता दो क्या मैं दिखाई दे रहा हूँ और क्या मेरी आवाज़ आ रही है? बिल्कुल मैं लाइव तो आ चुका हूँ और शायद दिखाई भी दे रहा हूँ। एक बार सब कुछ परफेक्ट है तो बता दो मुझे। एक मिनट एक मिनट। क्या मैं दिखा रहा हूँ, क्या मेरी आवाज आ रही है? लाइव तो आ चुका हूँ। चलो Srishti good afternoon, Kumari Srishti good afternoon, Ankita good afternoon, Shahid good afternoon, चलो सनी गुड आफ्टरनून। चलो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं alternating current part number three. Alternating current part number one में हमने बेसिक्स पढ़ा था। Alternating current part number two में तो भाई उखाड़ के ही रख दिया था। दो घंटे से भी लंबी सेशन हुई थी और बहुत मैंने बेहतरीन तरीके से और क्रिस्प थ्योरी दी थी आपको, ताकि हर एक क्वेश्चन जो Alternating Current का है वो बहुत आराम से निकल जाए। अब गिने चुने कुछ टॉपिक्स आज बच जाते हैं, that is transformer, quality factor that is Q factor and choke coil, वो आज कवर कर देंगे। फिर Alternating Current part number three खत्म, उसके साथ साथ क्या हो जाएगा, Alternating Current भी समाप्त हो जाएगा। लेकिन आज जो मैं आपको टॉपिक्स पढ़ाने वाला हूं भाई साहब, NEET 2021 में दो क्वेश्चंस आए हैं वहां से। मतलब कल तो एक क्वेश्चन करवा दिया था जो NEET 2021 में आया था, आज जो करवाऊंगा वहां से दो क्वेश्चन आए हैं। और बच्चे पता नहीं इसको क्यों छोड़ कर जाते हैं, क्योंकि बहुत इजी टॉपिक है। एक्चुअली होता क्या है कि वो ट्रांसफार्मर का फॉर्मूला रट के जाते हैं, क्यू फैक्टर का फॉर्मूला रट के जाते हैं, तो क्वेश्चंस बनते नहीं है। अगर चीजों को समझोगे तो ट्रांसफार्मर भी इजी है, चोक कॉइल भी इजी है और क्वालिटी फैक्टर भी इजी है। NEET 2021 में भाई साहब इतना खूबसूरत क्वेश्चन पूछा गया है क्वालिटी फैक्टर से कि जिस बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर है ना क्वालिटी फैक्टर को लेके, वही उस क्वेश्चन को बना पाएगा, नहीं तो हवा भी नहीं लगेगा भाई साहब, नहीं तो हवा भी नहीं लगेगा। चलो।
चलो शिवानी गुड आफ्टरनून, आज तो आप समय पे, इंसा गुड आफ्टरनून, चलिए मेघा गुड आफ्टरनून। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग Alternating Current part number 3। नजरें स्क्रीन पे रखिएगा, Notes बाद में बना लीजिएगा, क्योंकि भाई साहब बहुत बारीकी से चीजों को बताने वाला हूं। एक एक चीज सुनिएगा, मेरे लेक्चर से कुछ भी छोड़िएगा नहीं, नहीं तो बोलोगे सर आप पढ़ाए नहीं थे। एक एक चीज नोट करना, ठीक है। स्टार्ट करते हैं Alternating Current part number 3 और पढ़ते हैं क्यू फैक्टर के बारे में। अब क्यू फैक्टर के फुल फॉर्म की बात करें तो क्यू फैक्टर को बोलते हैं हम लोग क्वालिटी फैक्टर। क्या बोलते हैं हम लोग इसको? क्वालिटी फैक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? क्वालिटी फैक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? क्वालिटी फैक्टर बोलते हैं। अच्छा, तो क्यू से क्वालिटी फैक्टर। अब ये जो क्वालिटी फैक्टर है वो हमेशा रेजोनेंस पे डिफाइंड होता है। क्या होता है? Quality factor is only defined at resonance condition, defined at resonance condition. अच्छा, और रेजोनेंस कंडीशन क्या बोलता है कि फ्रीक्वेंसी कितनी होनी चाहिए? फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए तुम्हारे पास omega is equal to 1 by root L C. और क्योंकि ये रेजोनेंस पे होता था इसको यहाँ पे स्मॉल are से हम लोग दिखा देते थे। अब इसका डेफिनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वालिटी फैक्टर का, क्योंकि कभी-कभार क्वालिटी फैक्टर नहीं पूछेगा, डेफिनेशन पूछ देगा इसका, और डेफिनेशन से क्वेश्चन आ जाएगा। अच्छा, तो इसका सब दो डेफिनेशन है। इसका जो फर्स्ट डेफिनेशन है वो मैं सबसे पहले आपको बता रहा हूं। क्या है फर्स्ट डेफिनेशन इसका? तो जो क्वालिटी फैक्टर होता है that is Q factor, this is defined as the ratio of, सुनिएगा, this is defined as the ratio of voltage across, voltage across inductor और इंडक्टर और कैपेसिटर, मतलब वोल्टेज अक्रॉस एल लिखो या फिर वोल्टेज अक्रॉस सी लिखो, कुछ भी लिखो, by, by voltage across, by voltage across R. This is quality factor, definition important है। तो पहले मैं पहले लाइन को उठाता हूं, voltage across L by voltage across R करना है। ये बाई नहीं है भाई साहब, ये स्लैश है, मतलब या तो ये लिखो चाहे ये लिखो, हमेशा क्वालिटी फैक्टर की वैल्यू आ जाएगी।
कन्वीनियंट के हिसाब से हम लोग उस फॉर्मूले को यूज करेंगे। अच्छा अब सुनिए, अगर मैं बोलूं कि अगर तुम्हारे पास एक बस इंडक्टर होता, मतलब अभी ये वाला चीज लिख रहा हूं, वोल्टेज अक्रॉस एल, और उससे करंट आई पास का हो रहा होता at a given instant T, ठीक है, तो मैं बोलता कि वहां पे जो वोल्टेज होगा वो आई इंटू आर होगा। तो आई इंटू क्या लिखूंगा, ओमेगा, ओमेगा नहीं है यार <laughs> जाई होता है यहाँ पे, सॉरी सॉरी जाई होता है यहाँ पे, ठीक है, xi into L. Xi into L क्यों लिखा हूं भाई साहब, ये रिएक्टेंस ही है जिसको रेजिस्टेंस बोलते थे, मतलब रेजिस्टेंस ही है जिसको रिएक्टेंस बोलते थे, बिल्कुल। तो V is equal to I R, Ohm's law के हिसाब से, तो ये हुआ पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस एल, ठीक है, बाय अगर रेजिस्टर से सेम करंट पास करवाया तो उसके क्रॉस में potential difference V is equal to I R this. तो आई और आई कैंसिल हो गया और ये आई एक्सएल बाई आर. अब एक्सएल की वैल्यू क्या होती थी, ये वैल्यू होती थी omega into L by R. लेकिन क्योंकि भाई साहब इसको हम लोग हमेशा रेजोनेंस कंडीशन पे ही डिफाइन करते हैं, तो इसको मैं प्यार मोहब्बत और प्रेम से ओमेगा आर लिख देता हूं। This is very important. तो सबसे पहला फॉर्मूला तो ये निकल कर आ गया, जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, ये आपको याद रखना है कि जो क्यू फैक्टर होता है, क्यू फैक्टर, क्वालिटी फैक्टर, उसकी जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, ओमेगा आर। ओमेगा आर क्या है, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, क्योंकि रेजोनेंस पे डिफाइंड होता है, इनटू एल बाई आर। अब रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की वैल्यू रखना चाहो तो रख सकते हो, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की वैल्यू रख दो, ये हो जाएगा one by root L C into L by R. देख लो, ठीक है, ये हम लोग रख देते हैं, ठीक है ठीक है। तो ये तुम्हारे पास हो जाएगा, तुम्हारे पास देखो कितना हो जाएगा, ये तुम्हारे पास कितना हो जाएगा, ये तुम्हारे पास कितना हो जाएगा, रूट एल से रूट एल कैंसिल हो गया, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास root L by C root C into R. देख लो, तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं, यहां लिख देता हूं, शायद आपको दिख नहीं रहा होगा, one by R root L by C, this is also Q factor. तो इन दोनों फॉर्मूले को आपको याद रखना है, डायरेक्ट यहां से क्वेश्चन बनते हैं। Is this the Q factor? Yes. Is this the Q factor? Yes.
तो दोनों आपको याद रखना है, दोनों आपको याद रखना है। यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, मैं बोल रहा हूं, लेकिन अगर भूल गए तो आपको निकालने तो आना चाहिए, इसलिए मैं ये बता रहा हूं। कभी पूछ दिया voltage across L divided by voltage across R, इसका रेशियो निकालो, मतलब क्यू फैक्टर ही निकालना है। प्यार, मोहब्बत और प्रेम से इन दोनों को याद कर लेना, चीजें आसान हो जाएंगी। अच्छा, अब एक नन्ना मुन्ना सा बालक है, उसके दिमाग में ये आ, आ सकता है कि sir voltage across C by voltage across R करके बताइए, वो भी तो क्यू फैक्टर होता है। तो आपके सर बोलेंगे बेशक होता है, ये तो हमने ही बताया है और मैं ही मना कर दूंगा तो बेइज्जती हो जाएगी। तो भाई साहब जरा देखिए यहां पर, जरा देखिए यहां पर कि जो क्यू फैक्टर होगा, सुनिएगा, जो क्यू फैक्टर होगा और क्या होगा, जो क्यू फैक्टर होगा और क्या होगा, क्यू फैक्टर का और डिफिनेशन क्या हो सकता है, voltage across C, voltage across C by voltage across R. अच्छा, ये भी तो था ना यार, बिल्कुल। तो अगर सेम करंट I की बात करें at a given instant T, तो सी के क्रॉस में पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, V equal to I R, क्योंकि कैपेसिटिव रेजिस्टेंस भी तो होता है ना, जाइसी, बिल्कुल। तो वो कितना होगा, I इंटू जाइसी होगा। जाइसी क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है कैपेसिटर का, ठीक है, at an intermediate time T, ठीक है। बाई ये क्या होगा, I इंटू आर, रेजिस्टेंस के क्रॉस में वोल्टेज, वो तो अभी लिखना से बताया हूं। तो आई और आई कैंसिल हो गया, तो ये आएगा तुम्हारे पास एक्स सी बाई आर, ठीक है। अब इसकी वैल्यू पता है क्या, बिल्कुल पता है। ये कितना होगा, वन बाई ओमेगा सी और ये आर। अब क्योंकि ये रेजोनेंस पे डिफाइंड होता है तो इसको सिंपली से ऐसे लगा देंगे, दिस इज रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। तो भाई साहब जरा ये देखिए कि आपके पास क्वालिटी फैक्टर का ये भी फॉर्मूला आ गया, लीजिए। ये बहुत रेयरली यूज होगा, बहुत रेयरली यूज होगा, लेकिन एक बार NEET में आ चुका है, लेकिन यूज बहुत रेयरली होगा। तीन फॉर्मूले मिल गए आपके पास, omega L by R, one by R root L by C, one by omega C R. तो तीनों में से तीनों आपको याद रखना है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये तो हुआ फर्स्ट डेफिनेशन की बात, यहां तक तो बातें सही थी। इसका सेकंड डेफिनेशन भी है भाई साहब, और भाई साहब सेकंड डेफिनेशन कोई नहीं पढ़ के जाता है। आज तक NEET में सेकंड डेफिनेशन से क्वेश्चन आया ही नहीं था।
आया ही नहीं था, लेकिन इस बार उन्होंने पूछ दिया NEET 2021 में। तो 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 इस बार पूछ दिया भाई साहब, मतलब NEET 2021 में पूछ दिया, इस बार क्या NEET 2021 में पूछ दिया। तो इसका सेकंड डेफिनेशन क्या है क्वालिटी फैक्टर का? और सेकंड डेफिनेशन बताने से पहले मैं आपको यह बता दूं कि बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछा गया कि क्यू फैक्टर का यूनिट क्या होता है। तो भाई ये साफ साफ दिख रहा है ये डायमेंशन लेस होगा। अरे यार ये वोल्टेज अक्रॉस सी, भाई वोल्टेज अक्रॉस सी, दो सेम क्वांटिटी का रेशियो है, तो भाई साहब क्या होगा, ये डायमेंशन लेस होगा, लिख लीजिएगा it has no dimension, it has no dimension, ये दिस इज डायमेंशन लेस, इसका डायमेंशन नहीं होता। अब जो आरएलसी सर्किट होती है उसी से हम लोग क्यू फैक्टर निकाल रहे हैं। क्यों? क्योंकि रेजोनेंस कंडीशन निकाल रहे हैं। क्यों? क्योंकि रेजोनेंस जो होता है वो एलसीआर सर्किट पे डिफाइंड होता है, बिल्कुल, मतलब आरएलसी सर्किट पे। तो ये जो आरएलसी सर्किट है ना, ये हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज करते हैं फॉर कम्युनिकेशन। क्यू फैक्टर की वैल्यू जितनी अच्छी होती है, क्यू मतलब क्या, क्वालिटी फैक्टर, उतना अच्छा क्या होता है हमारा कम्युनिकेशन होता है इलेक्ट्रॉनिक्स से, समझे? जैसे मान लो मोबाइल पे बात कर रहे हो ना, इसे करके लीजिए, हेलो हेलो, हाँ बाबू खाना खा लिए, अच्छा ठीक है, हेलो अंकल नमस्ते, आइए काम की बात पे आते हैं, आपकी लड़की खाना खाई ये जरूर आप बताइए हमें, लीजिए, ठीक है। तो आप देखते होंगे कभी कभार बहुत दिनों बाद होता क्या है कि तुम्हारा जो साउंड क्वालिटी है वो खराब हो जाता है आप, आपके स्पीकर की वजह से। तो आपके मोबाइल में आरएलसी सर्किट लगा हुआ है, उसका क्वालिटी फैक्टर डिसाइड करता है कि कितनी बेटर ट्यूनिंग आपको सुनाई देगी, समझ रहे हो ना? आप देखोगे 5000 का मोबाइल लगा के देखना, हेलो, ठीक है, 10000 का देखना, हेलो, ठीक है, 15000 का देखना, हेलो। कभी आईफोन जिंदगी में अगर छूने को मिला, मुझे तो नहीं मिला है भाई, कभी उसको लगा के देखना, सब में क्या हो रहा है, ट्यूनिंग अलग अलग है, आवाज की क्वालिटी अलग अलग है, तो सब में आरएलसी सर्किट लगा हुआ है भाई साहब। तो जिसका क्वालिटी फैक्टर क्या, जिसका क्वालिटी फैक्टर, एक मिनट एक मिनट, जिसका क्वालिटी फैक्टर जितना अच्छा है उतनी बेटर ट्यूनिंग आपको सुनाई देगी आवाज की। तो भाई साहब ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए कि बेटर ट्यूनिंग जो है वो आपको किसमें मिलेगी, बेटर ट्यूनिंग जो है वो आपको किसमें मिलेगी कम्युनिकेशन की। तो आप इस पॉइंट को लिख लीजिएगा कि अगर क्वालिटी फैक्टर की value, that is Q factor की वैल्यू, क्वालिटी फैक्टर्स की वैल्यू, क्वालिटी फैक्टर की वैल्यू अगर ज्यादा है तो तुमको कम्युनिकेशन में बेटर ट्यूनिंग मिलेगी, मतलब अच्छी आवाज सुनने को मिलेगा, उधर से आपके बाबू सोना का आवाज आएगा तो मीठी मीठी आवाज आएगी, मतलब अच्छी आवाज आएगी, बेटर ट्यूनिंग ऑफ कम्युनिकेशन आपको मिलेगी। बताइए यहां तक समझ में आया कि नहीं? भूपेंद्र सिंह सर आप मार्क्सअप पे वीडियो लेट क्यों डाल रहे हो? क्योंकि भाई साहब वहां बनाने से पहले, वीडियो बनाने से पहले 50 बार छांटना पड़ता है सबसे पहले क्वेश्चंस को, इसलिए मेहनत लगती है उसमें ज्यादा, इसलिए टाइम लग रहा है वहां पे। अरे आपकी हार्ड वर्क को वेस्ट नहीं जाने दूंगा सर, आई प्रॉमिस। अरे थैंक यू भाई। Priyanka Singh, why only 17 students join? क्योंकि पढ़ने वाले बच्चे कम हैं और जिसका नॉन सिलेक्शन होता है वो बहुत ज्यादा है, और जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं वही Alternating Current पढ़ते हैं, इसीलिए बस 15-16 बच्चे हैं। चलो, क्यू फैक्टर कैसे रिलेटेड है बेटर ट्यूनिंग से? अब ये मत पूछिए यार, ये आप में नहीं, वो इंजीनियरिंग में है। मेडिकल वेडिकल तैयारी छोड़ दीजिए, ठीक है ना, और उसके बाद मस्त एकदम इंजीनियरिंग की तैयारी कीजिए, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग ले लीजिएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच होता है ना ईसीई, उसमें डिटेल में पढ़िए, एकदम पढ़ाया जाएगा मस्त। चलो चलो ठीक है, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम लोग सेकंड डेफिनेशन की ओर। सेकंड डेफिनेशन को ध्यान से सुनिएगा भाई साहब, एक बार NEET 2021 में क्वेश्चन पूछ लिया गया है और बहुत सुंदर क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए बहुत सुंदर क्वेश्चन पूछा गया है। चलो तो देखो इसका सेकंड डेफिनेशन क्या है, ध्यान से सुनिएगा भाई साहब। इसका सेकंड डेफिनेशन क्या है कि जो क्वालिटी फैक्टर होता है, क्वालिटी फैक्टर मतलब क्यू फैक्टर, ये नहीं कि कोई नया चीज आ गया, क्यू फैक्टर इसको शॉर्ट में बोलते हैं, वो होता है रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी मतलब कितना, 1 by root L C, resonant frequency divided by bandwidth of the, divided by bandwidth of the, bandwidth of the RLC circuit. मतलब बाप रे बाप, सर सुनिए, बहुत प्यार से समझाऊंगा, बहुत प्यार से, जितना जरूरत है उससे ज्यादा ही बताऊंगा, पहले सुनिए। यहां पर अच्छा, क्योंकि ये रेजोनेंस पे डिफाइंड होता है, वहां तक बातें सही हैं। रेजोनेंस कंडीशन में मैंने बताया था कि करंट आरएलसी सर्किट से हमको मैक्सिमम मिलता है, क्योंकि xi L is equal to xi C हो जाता है, बताया था, याद आ रहा होगा, हाँ बिल्कुल। तो अगर मैं करंट में और ओमेगा में क्या करूं, ग्राफ ड्रॉ करूं, करंट में और ओमेगा में मैं ग्राफ ड्रॉ करूं, देखिए ओमेगा और आई में, तो आपको क्या मिलता है, देखो कुछ इस तरीके से ग्राफ मिलता है, ध्यान से देखिए, देखिएगा, कुछ इस तरीके से आपको ग्राफ मिलता है। ये पॉइंट करस्पॉन्ड कर रहा है आई नॉट को, मान लेते हैं इस एक्सिस पे जाएगा ना आई नॉट, बिल्कुल। तो आई नॉट मतलब क्या, peak value of current, current maximum. तो करंट मैक्सिमम कब मिलता है आरएलसी सर्किट में, जब रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होती है। तो, तो ये पॉइंट जो है वो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी को क्या कर रहा है, दिखा रहा है, ओमेगा आर को। अच्छा, बैंडविड्थ क्या होती है सर, ये बताइए, सुनिएगा, बैंडविड्थ क्या होता है, सुनिए मैं बताता हूं। आपको क्या करना है, इस पूरे ग्राफ पे एक ऐसा पॉइंट निकालना है, सुनिएगा, जहां पे करंट की value one by root two times हो जाए। कौन से करंट के one by root two times? Maximum current के one by root two times. तो मान लो तुम्हारे पास क्या मिला, यहां पे कोई पॉइंट मिला, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग क्या हुआ, तुम्हारे पास यहां वैल्यू मिली है I naught by root two, याद रखना आई नॉट बाई रूट टू। तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग तुमको कुछ फ्रीक्वेंसी मिलेगी यहां पर, उसको मैं बोल रहा हूं ओमेगा वन। अगर कोई तेज बच्चा होगा तो यहां पे लात मार के पूछेगा कि भाई साहब ये जरा बता दीजिए कि यहां पे भी तो पॉइंट है और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग में भी I naught by root two मिला। बिल्कुल सही, मैं बोलूंगा तालियां मार रहा हूं मैं आपके लिए, बिल्कुल सही पूछा है आपने। तो सर कष्ट कीजिए बताने का कि वो दोनों वैल्यूज अलग अलग होंगी, तो मैं बोलूंगा भाई साहब बिल्कुल अलग अलग होंगी। सत्यानाशियों साफ साफ दिख रहा है कि इसके कॉरेस्पॉन्डिंग ओमेगा वन है और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग ओमेगा टू है। मतलब दो एंगुलर फ्रीक्वेंसी है जिसके corresponding I naught by root two आपको करंट मिल रहा है एक आरएलसी सर्किट में। बोलो हाँ सर, ठीक है, चलो चलो ठीक है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है। तो ओमेगा वन और ओमेगा टू, सुनिएगा, ऐसी एंगुलर फ्रीक्वेंसीज हैं, ऐसी एंगुलर फ्रीक्वेंसीज हैं जहां पर where we are getting one by root two times of I naught current. लिख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनिएगा। अब मजे की बात क्या है कि ये वाला जो गैप है और ये वाला जो गैप है वो इक्वल होता है, मतलब इस लाइन के अबाउट में, ओमेगा आर के अबाउट में ये सिमेट्रिकल होता है ग्राफ। ठीक है, ठीक है, बहुत सही सर, ठीक है, अच्छा मजा आ रहा है सर, समझ में आ रहा है, ठीक है, तो ताली बजा दूं? अरे नहीं, पढ़िए, ठीक है। इतनी बातें हमको सर समझ में आ रही थी। तो अगर मैं तुमसे बोल दूं कि अगर ये वाली लेंथ x होगी तो आप बोलोगे ये भी x होगी क्योंकि सिमेट्रिकल है। तो अगर तुमको ओमेगा आर से ओमेगा वन आना है तो तुमको ये वाली गैप माइनस करनी होगी, तभी तो यहां पहुंचोगे ना यार इस पॉइंट पे, बिल्कुल। तो मैं बोल रहा हूं कि अगर तुम ओमेगा आर में से x माइनस कर दोगे तो तुमको क्या मिल जाएगा, ओमेगा वन मिल जाएगा। लेकिन तुमको ओमेगा आर से ओमेगा टू जाना है तो तुमको क्या होगा, ये वाली क्वांटिटी ऐड करनी होगी, तब तो यहां पहुंचोगे, बिल्कुल। तो ये होगा तुम्हारे पास ओमेगा आर प्लस एक्स, ये हो जाएगा तुम्हारे पास ओमेगा टू। बैंडविड्थ करते हैं इसके डिफरेंस को, क्या कहते हैं इसके डिफरेंस को। इसका तुम डिफरेंस निकालोगे तो तुमको क्या मिलेगा, omega two minus omega one, and this will be equal to, this will be equal to omega R plus X minus of omega R minus X. तो आप देख लो omega R omega R cancel हो जाएगा, this will be equal to twice of X. X is what, देख लो ये गैप है एक्स, तो this is bandwidth omega two minus omega one. और जो क्वालिटी फैक्टर था वो क्या था, क्यू फैक्टर, क्यू फैक्टर यही था कि जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होगी वो लिखो by omega two minus omega one. This is also the definition of quality factor. याद रखिएगा भाई साहब, हाँ सर याद रखेंगे, हाँ सर याद रखेंगे। अब यहां तक तो बातें ठीक ही थी, एक और डेफिनेशन आ गया, क्या आ गया बताइए सर? मतलब डेफिनेशन में एक और कॉन्सेप्ट आ गया कि अगर आई ओमेगा छोड़ो ना, अगर पावर और ओमेगा पावर डिसिपेटेड और ओमेगा, पावर डिसिपेटेड और ओमेगा के बीच में ग्राफ ड्रॉ करो। आरएलसी सर्किट पावर डिसिपेटेड होगा ना, बिल्कुल। तो इसके बीच में भी ऐसा ही शेप आपको देखने को मिलता है कुछ इस तरीके से, लेकिन इसके बारे में आपको ज्यादा नहीं समझना है, लेकिन इतना समझना है, लेकिन इतना समझना है कि इस ओमेगा वन एंगुलर फ्रीक्वेंसी पे जब current I naught by root two होता है तो पावर हाफ हो जाता है। मतलब कि तुमको ओमेगा वन, ये सेम ओमेगा वन की बात कर रहा हूं, ये सेम ओमेगा टू की बात कर रहा हूं, तो उस ओमेगा वन ओमेगा टू पे क्या होता था, current one by root two times हो जाता था आई नॉट के। लेकिन पावर और ओमेगा ग्राफ देखते हैं तो उस ओमेगा वन और उस ओमेगा टू पे पावर हाफ हो जाता है, मतलब ये हो जाएगा हाफ। मान लो यहां पे क्या है, मैक्सिमम पावर है, ठीक है, और यहां पे हो जाता है हाफ पी बाई टू। तो इसको भी याद रखिएगा। मतलब ओमेगा टू ओमेगा वन ऐसी एंगुलर फ्रीक्वेंसी है आरएलसी सर्किट में जहां maximum current one by root two times हो जाता है और जहां पावर डिसिपेटेड हाफ हो जाता है, not one by root two times. अगर इतना समझ गए भाई साहब तो क्वालिटी फैक्टर में उखाड़ के फेंक दोगे। अब इससे ज्यादा क्वालिटी फैक्टर क्या समझाऊं मैं आपको, उखाड़ के फेंक दोगे भाई साहब। चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। बहुत रेयरली यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, NEET 2021 में पूछ लिया, बच्चे मुंह बना लिए क्योंकि बहुत भयंकर क्वेश्चन पूछ लिया। अच्छा अच्छा ठीक है। The value of a quality factor is, quality factor की वैल्यू क्या होगी सर? ओमेगा क्या है सर? अरे अंडरस्टूड है, ओमेगा को डिफाइन नहीं किया तो ओमेगा आर होगा, क्योंकि क्वालिटी फैक्टर ही क्या होता है, रेजोनेंस पे ही डिफाइन होता है। तो सर ये भी सही होगा सर और ये भी सही होगा, मैं बोलूंगा तालियां, बिल्कुल सही बोल रहे हो कि ये ए भी ऑप्शन सही है और बी भी ऑप्शन सही है, मतलब ये बोनस क्वेश्चन है। बोलो ये भी सही होगा, अरे नहीं भाई साहब ये कहां से हो गया? क्वालिटी फैक्टर ये थोड़ी होता था। क्वालिटी फैक्टर की value omega L by R और वन बाई ओमेगा आर सी दोनों होती थी, ए और बी दोनों सही होगा। अब देखते हैं भाई साहब NEET 2021 का क्वेश्चन, बहुत सुंदर क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन भाई साहब जो कोचिंग का डाटा है वो ये बोलता था कि उनके टॉपर्स में से भी सिर्फ पांच परसेंट लोग बनाए थे, उनके टॉपर्स में से पांच परसेंट लोग, not from the common students. उस पार्टिकुलर कोचिंग इंस्टीट्यूट का मैं नाम नहीं लूंगा, उस पार्टिकुलर कोचिंग इंस्टीट्यूट ने बोला कि भाई साहब हमारे जितना टॉपर बैच में टॉपर्स बच्चे थे उसमें से भी पांच परसेंट बच्चों ने इसको बस सॉल्व किया। ये क्वेश्चन खतरनाक था ही, लेकिन मैंने अब इतना अच्छे से खोल के रख दिया है तो शायद आप इस क्वेश्चन को अब बना लो, देख लो, नजरें स्क्रीन पे देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है। NEET 2021 का क्वेश्चन है ये।
एक सीरीज एलसीआर सर्किट है, क्या बार बार बोलते हो यार, यही सिलेबस में, ठीक है। इंडक्टर, इंडक्टेंस की वैल्यू दी है और सी की वैल्यू दी हुई है और रेजिस्टेंस की वैल्यू दी है, ठीक है, लिख लो यहाँ पे। आर की वैल्यू दी है तुम्हारे पास 40 ओम, एल की वैल्यू दी है तुम्हारे पास 5 हेनरी, अच्छा, और तुम्हारे पास कितनी दी हुई है और, और क्या दी है, हाँ सी दिया हुआ है तुम्हारे पास 80 microfarad. The angular frequency of the source, सुनिए, at which power transfer to the circuit is half the power at the resonant angular frequency are likely to be. अब बच्चे पगला गए, ये क्वेश्चन आया कहां से? <laughs> ये क्वेश्चन आया कहां से भाई साहब, यही नहीं समझ में आ रहा था उनको, लग रहा था out of, out of syllabus, यही नहीं पता लगा पा रहे थे कि क्वेश्चन आया कहां से, आया तो था सिलेबस से। अरे भाई ये ओमेगा वन ओमेगा टू की ही बातें कर रहा है। ओमेगा वन ओमेगा टू पे क्या होता था, देखो पावर हाफ हो जाता था। कौन से पावर के, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, यहां जो भी पावर मिलेगा उसके हाफ हो जाता था। मतलब ओमेगा वन ओमेगा टू की वैल्यू पूछ रहा है सत्यानाशियों, समझे। इस क्वेश्चन को और भी ऐसे पूछा जा सकता था कि बताओ एंगुलर फ्रीक्वेंसी जहां पे जो पावर, सॉरी जो करंट है वो one by root two times हो जाए जितना रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर रहता था, तब भी सेम निकालना होता। तो ये चीज पता होनी चाहिए, उसका सेकंड डेफिनेशन पता होना चाहिए। यस, मतलब तुमको ओमेगा वन ओमेगा टू की वैल्यू निकालनी है, इतनी बातें तो हमको समझ में आ रही है, ठीक है, इतनी बातें तो हमको समझ में आ रही है। चलो, तो omega one is equal to what and omega two is equal to what, यही तो फ्रीक्वेंसी थी जहां पे ऐसा हो रहा था, ठीक है। तो ओमेगा टू में क्या लिखा था, याद है, याद है, ओमेगा आर प्लस एक्स, और ओमेगा वन में क्या लिखा था, ओमेगा आर माइनस एक्स। तो सबसे पहले तो ओमेगा आर चाहिए, एक्स भी हमको नहीं पता, एक्स हम लोग निकाल लेंगे। ओमेगा आर तो निकालो, ओमेगा आर क्या होता है, ओमेगा आर कैसे निकालोगे? अरे हमको पता है कि जो क्वालिटी फैक्टर होता है ना, क्वालिटी फैक्टर, क्वालिटी फैक्टर वो इतना भी होता है, देखो omega R L by R इतना होता है कि नहीं होता है, और ये भी होता है omega R by bandwidth, that is omega two minus omega one.
अब omega R omega R cancel कर दो, इन दोनों को मैं इक्वेट कर रहा हूं बस। तो यहां से तुमको ओमेगा टू माइनस ओमेगा वन की वैल्यू मिल जाएगी भाई साहब, ये एल बाई आर। एल कितना है? फोर्टी है। आर कितना है? फाइव है। कट्टम कुट्टम कर दो एट। एक बार मैं मिला लेता हूं कि मुझे सही याद है कि नहीं। फोर्टी है और फाइव है, बिल्कुल। तो तुम्हें किसकी वैल्यू मिल गई? ओमेगा टू माइनस ओमेगा वन की वैल्यू मिल गई एट। ठीक है, अब इन दोनों का डिफरेंस निकालो जरा, इन दोनों का डिफरेंस निकालो जरा। तो ओमेगा टू माइनस ओमेगा वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी? यहां से देखो डिफरेंस निकालोगे तो टू एक्स आ जाएगी। तो omega two minus omega one तुम निकाल चुके, कितना? Eight is equal to two x. तो यहां से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? फोर आ गई। अब तुमको ओमेगा टू ओमेगा वन चाहिए, ओमेगा आर की वैल्यू निकाल चुके हो ना? बिल्कुल, देखो नहीं निकालो ओमेगा आर, अभी नहीं निकालो ओमेगा आर, नहीं निकालो ओमेगा आर, निकाल लेते हैं। चलो ओमेगा आर क्या होगा, ओमेगा आर क्या होगा बताइए, ओमेगा आर क्या होगा? ये भी तो फॉर्मूला होता है one by R root L by C. तो one by R, one by R root L by C, मतलब एल कितना है? अरे यार देख लो यार, आर कितना है? फोर्टी, एल इतना अस्सी। अच्छा ठीक है, ये फोर्टी है, ये पांच है और ये अस्सी है, इंटू टेन का पावर माइनस सिक्स। ये निकाल लो। तो ये तुम्हारा पास देखो कितने बार में जाएगा, सोलह बार में जाएगा। ये तुम्हारे पास कितना हो गया, one by forty into one by four into ten का पावर माइनस थ्री, मतलब ये वन थाउजेंड। और ये और ये तुम्हारे पास कैंसिल नजर होता हुआ आएगा। ये जाएगा तुम्हारे बार पच्चीस बार में और ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई फोर। लेकिन यहां पे तो ऑप्शन में दिख ही नहीं रहा है। अब क्या करें, अब क्या करें, अब क्या करें? देखो x की वैल्यू तो तुम्हारे पास फोर आ गई, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, तुमको प्लस एक्स करना है और माइनस एक्स करना है, इतना हमको समझ में आता है। तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आएगी कितनी पहले हमको निकालनी है। ये होगा one by R root L by C, यही होता है ना यार, मुझे सही तो फॉर्मूला याद है, एक मिनट में देख लेता हूं, एक मिनट मैं देख लेता हूं सही जो निकाला है कि नहीं। बिल्कुल सही है। ये गलती कहाँ हो गई भाई साहब, गलती कहाँ हो गई? ये तो आंसर दिया हुआ है।
ठीक है, तो one by R forty, L की वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास, एल की वैल्यू है फाइव बाई सी, मतलब एट्टी इंटू टेन का पावर माइनस सिक्स माइक्रोफैरेड, बिल्कुल सही है। ये गया सिक्सटीन फाइव एट्टी सोलह, ठीक है बिल्कुल, चार, और ये होगा टेन का पावर माइनस थ्री, ऊपर जाएगा थाउजेंड, बिल्कुल सही। तो जीरो जीरो कैंसिल हो गया, तो ये आ गया पच्चीस बाई चार, तो ओमेगा आर पच्चीस बाई चार आ गया, पच्चीस बाई चार आ गया, पच्चीस बाई चार आ गया, ठीक है। लेकिन यार ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, कहीं मैंने मिस्टेक किया क्या, मुझे बताना तो कैलकुलेशन में। ओहो देखो मैंने गलती कहाँ कर दी है, <laughs> दिमाग हैंग किया पड़ा। अरे ओमेगा आर निकाल रहा हूं, लिख रहा हूं क्वालिटी फैक्टर। ओ चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, दिमाग हैंग हो जाता कभी कभार सर का भी, समझा करो, बहुत लोड है भाई साहब, बहुत ज्यादा काम रहता है आजकल। चलो तो ओमेगा आर की वैल्यू लिख रहे हैं ना, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी लिख रहे हैं, ठीक है। ये होगा one by root L C, बिल्कुल सही। ये हो गया one by root five L की वैल्यू, और सी की वैल्यू कितनी है तुम्हारे पास, एट्टी इंटू टेन का पावर माइनस सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारे पास one by under root eight five जब फोर्टी, चार सौ इंटू टेन का पावर माइनस सिक्स। तो ये तुम्हारे पास कितना हो जाएगा जरा देख लीजिए, one by two into ten का पावर माइनस टू, तो ये आ जाएगा तुम्हारे पास फिफ्टी रेडियन पर सेकेंड, क्योंकि तुम ओमेगा आर निकाल रहे हो, बिल्कुल। अच्छा एक्स की वैल्यू निकाल चुके हो, एक्स की वैल्यू कहाँ है तुम्हारे पास फोर, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी तुम्हारे पास omega R plus X, that is fifty plus four, और omega R minus X fifty minus four, मतलब ये कितना हो गया फोर्टी सिक्स हो गया, और ये फिफ्टी फोर हो गया। Option number third will be correct, option number third will be correct. बताओ क्वालिटी फैक्टर आया समझ में? सुमित सर आप फिजिक्स पढ़ाने के साथ साथ स्टूडेंट के अंदर से फिजिक्स का डर निकालते हैं, हमेशा मोटिवेट करते हैं, बहुत कम ही स्टूडेंट इस बात की कदर करते हैं, that is why one percent selection in NEET. हाँ बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल आपने जो रीजन दिया वो बिल्कुल सही दिया है, इसीलिए सिलेक्शन कम है और कंपटीशन बहुत कम है। अगर बच्चे समझदार हो जाए तो कंपटीशन बहुत बढ़ जाएगा भाई, सही बता रहा हूँ।
अरे बच्चे की बात <laughs> बच्चे की तरह क्यों बात करते हो आप शिवानी पाल? सर इस क्वेश्चन में तो डायरेक्ट डिफरेंस भी देख सकते हैं ना, या मैं क्वेश्चन थोड़ी सॉल्व करवा रहा हूँ, NEET का पेपर हो गया, लीजिए तुरंत फटाक से सॉल्यूशन बता दिए, लो डिफरेंस देखिए, आंसर सिखा रहा हूं आपको, एग्जैक्ट मुझे आंसर निकालना है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं आगे और पढ़ते हैं चोक कॉइल के बारे में कि चोक कॉइल क्या होता है। अगर चोक कॉइल से कभी क्वेश्चन आया तो हमेशा थ्योरी से क्वेश्चन पूछेंगे। अच्छा होता क्या है चोक कॉइल सर बताइए। इट इज यूज्ड, एक मिनट एक minute, it is used to reduce alternating currents. Choke coil एक ऐसी डिवाइस होती है ताकि हम Alternating Current को कम कर पाए। और ये चोक जो होता है वो क्या होता है, एक इंडक्टर होता है। क्या होता है, एक इंडक्टर होता है। मतलब इसमें जो मेन कंपोनेंट है वो क्या है, इंडक्टर है। क्या है, इंडक्टर है। ऐसा क्यों? एक्चुअली होता क्या है कि कुछ कुछ डिवाइसेस में कम करंट की जरूरत होती है, अगर उसमें ज्यादा करंट फ्लो हो गया तो वो तुरंत फ्यूज कर जाता है। जैसे हमारा घर का ट्यूबलाइट है, हालांकि अब ट्यूबलाइट को रिप्लेस कर रहा है एलईडीज, लेकिन आज भी बहुत ट्यूबलाइट्स यूज होते हैं। मेरे घर में भी ट्यूबलाइट्स लगे हुए हैं, ऑलमोस्ट हर रूम में लगे हुए हैं। तो ट्यूबलाइट को जलने के लिए कम करंट की जरूरत होती है, अगर उसमें ज्यादा करंट फ्लो हो गया तो भाई सब दिक्कत हो जाएगी, उसकी लाइफ कम हो जाएगी। तो आपने सुना होगा चोक खराब हो गया, जल्दी जल्दी चोक लगाओ नहीं तो आपका ट्यूबलाइट खराब हो जाएगा। इसीलिए बोलते हैं, क्योंकि चोक जो है Alternating Current जो सप्लाई होता है उसको कम करता है, कंट्रोल करता है और उतना ही भेजता है जितना जरूरत होता है। किसको? किसको? ट्यूबलाइट को। एलईडीज में कोई चोक नहीं होता है, समझे? ट्यूबलाइट में चोक होता है। अब क्योंकि ट्यूबलाइट कम करंट खाता है इसलिए एक ट्यूबलाइट जब लगाते हो तो कम बिल भी आता है। बिल्कुल ट्यूबलाइट में चोक होता है, एलईडीज में नहीं होता, क्योंकि एलईडीज में थोड़ा सा आपको करंट ज्यादा देना पड़ता है। ठीक है, तो चोक एक ऐसा डिवाइस है जो कि इंडक्टर है, Alternating Current की वैल्यू रिड्यूस करने के लिए यूज की जाती है। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही पूछ लिया जाता है कि चोक कॉइल का यूज क्या है, ऑप्शन में रहेगा रिड्यूस अल्टरनेटिंग।
अच्छा, इसका ही क्यों यूज करते हैं, सुनिएगा, इस सुनिएगा। अगर मान लो तुम्हारे पास यहाँ पे ट्यूबलाइट है, लीजिए ट्यूबलाइट मूवी का याद आ रहा होगा बहुत लोग को, ट्यूबलाइट मूवी वैसे शायद फ्लॉप हो गई थी, मैं देखा नहीं, टाइम ही नहीं मिलता मूवी देखना। ये लगा हुआ है ट्यूबलाइट तुम्हारे घर का, लीजिए। और ट्यूबलाइट के हमेशा सीरीज में लगता है चोक, याद रखिएगा, क्या लगता है, चोक। मान लो यहाँ पे चोक है, हमेशा क्या लगता है, सीरीज में लगता है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है। <clears throat> तो यहाँ से जो भी करंट आ रहा है at a particular time T, मान लेते हैं आई, इसको कम करना है, कैसे करेंगे? इंडक्टर क्यों लगा रहे हैं सर, रेजिस्टेंस लगा दीजिए ना यहाँ पर, काहे इतना कलाकारी दिखा रहे हैं। देखिए रेजिस्टेंस भी तो क्या करेगा, अपोज करेगा, बिल्कुल। ये भी तो करंट को रिड्यूस कर सकता है, बिल्कुल, क्योंकि रेजिस्टेंस लगा दिए तो अब यहाँ जैसे ही करंट आएगा तो कुछ रेजिस्टेंस की वजह से क्या होगा, करंट यहाँ पे कम जाएगा। कर तो सकते हैं ऐसा, लेकिन यहाँ पे पावर डिसिपेशन बहुत होता है ना भाई साहब। देखो जब भी हम लोग Alternating Current यूज करते हैं तो मैंने पढ़ाया था कि रेजिस्टेंस के एक क्रॉस में जो पावर डिसिपेशन होती है वो कितनी होती है, ईवी इंटू आईवी, मतलब आरएमएस है यार, ये E RMS into V RMS, अरे यार I RMS, इतना होता है पावर डिसिपेशन, आपको पता है। लेकिन एक इंडक्टर लगा दो तो इंडक्टर के पास रेजिस्टेंस तो होता ही है वन बाई ओमेगा एल, जिसको बोलते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस, लेकिन एवरेज पावर डिसिपेशन जीरो होता है। ये तो हो गया रेजिस्टर के केस में। लेकिन अगर पावर इंडक्टर में बताऊँ कि कितना डिसिपेट हुआ तो आप बोलोगे जीरो, बिल्कुल। तो रेजिस्टेंस बिल्कुल लगा सकते थे कंट्रोल करने के लिए, लेकिन हमारा पावर जो है ना वो बहुत डिसिपेट हो जाता है, जिसकी वजह से एनर्जी बहुत वेस्ट हो जाती है। तो रेजिस्टेंस लगाओगे तो बिल बहुत बढ़ने लगेगा भाई साहब, पावर बहुत उठने लगेगा, तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए इंडक्टर लगाते हैं, क्योंकि average power consumed by inductor in an alternating circuit is zero, ये पढ़ा चुका हूँ। लेकिन ये आइडियल कंडक्टर हो तब, प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा नहीं होता है। प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है कि जो तुम्हारे पास इंडक्टर होता है, मतलब चोक, अरे चोक इंडक्टर ही है, इसके पास रेजिस्टेंस तो होता है लेकिन बहुत कम होता है। कितना होता है? बहुत कम होता है प्रैक्टिकल लाइफ में। स्मॉल रेजिस्टेंस, इसकी वैल्यू मैं मान लेता हूँ बहुत छोटा रेजिस्टेंस होता है इसमें, जीरो नहीं होता है। ओमेगा एल के अलावा मैं बता रहा हूं स्मॉल आर, ओमेगा आर तो इंडक्टिव रिएक्टेंस हो गया, लेकिन जो प्रैक्टिकल लाइफ में चोक कॉइल होता है उसका इंडक्टिव रिएक्टेंस तो होता है, लेकिन साथ साथ एक स्मॉल रेजिस्टेंस आर भी वो क्या करता है, ऑफर करता है। तब ये कितना पावर खाएगा, पावर कितना खाएगा मुझे बताइए। P is equal to V R M S into I R M S into cos phi, यही होता था ना पावर जो खाता था, तो अब तो पावर खाएगा बिल्कुल। तो ये हो गया V R M S into I R M S into R by Z. यहां पे आर क्या है, स्मॉल आर बाई जेड। क्या कैपेसिटर है यहाँ पे, कैपेसिटर तो है ही नहीं ना, ये हो गया under root small R square plus omega L का होल स्क्वायर। अरे भाई साहब यहां पे क्या होता था, यहां होता था xi L minus xi C का होल स्क्वायर, ये वाली तो जीरो चीज हो गई, कैपेसिटर है नहीं, जाई एल ओमेगा एल तो ओमेगा एल का होल स्क्वायर यहां पे लिख दिया। बोलोगे सर पावर तो यहां भी खा रहा, बिल्कुल खा रहा है अब पावर, प्रैक्टिकल चोक बिल्कुल खा रहा है पावर, लेकिन अगर सिर्फ रेजिस्टेंस लगा के रखते और उससे एक I current pass हो रहा होता at a given time T, तो वहां पे पावर लॉस कितना होता, I square R, P is equal to I square R. इससे ये वैल्यू जब कैलकुलेट करते हैं ना तो बहुत कम पाई जाती है ये वैल्यू, ये वैल्यू बहुत कम पाई जाती है, इसलिए इससे तो बेहतर है ना यार प्रैक्टिकल लाइफ में भी, इसलिए हम लोग चोक कॉइल को यूज करते हैं। ठीक है सर। अरे सर आप बता रहे हैं कि आपको एवरेज पावर जीरो करना है जो कि आइडियल इंडक्टर में होता है, प्रैक्टिकल में देखते हैं तो कोई बात नहीं, जो इंडक्टिव रिएक्टेंस के अलावा भी एक स्मॉल रेजिस्टेंस स्मॉल आर होता है, ये जो भी पावर लॉस आता है वो रेजिस्टेंस से तो बहुत कम आता है, इसलिए हम लोग इसको यूज करते हैं। सर आप कैपेसिटर वाला भी तो बताए थे कि average power in the capacitor zero होता है, बिल्कुल आप चोक को हटा के कैपेसिटर भी यूज कर सकते हो, वही काम करेगा, कोई डिफरेंस नहीं है, इक्वली इफेक्टिव होता है। इस चीज को लिख लीजिएगा। जिस तरीके से एवरेज पावर इंडक्टर में जीरो होता है, लेकिन practical inductor practical choke coil में एक स्मॉल रेजिस्टेंस आर आ जाता है, उसी तरीके से एवरेज पावर कैपेसिटर के क्रॉस में भी जीरो होता है। और प्रैक्टिकल लाइफ में जो कैपेसिटर यूज करते हैं, कैपेसिटिव रिएक्टेंस के बाद भी, बावजूद भी उसके बाद एक स्मॉल रेजिस्टेंस आर होता है। इस फॉर्मूले में बस कितना आ जाएगा, वन बाई ओमेगा सी का होल स्क्वायर आ जाएगा। खैर वो बात की बात है, कभी पूछेगा नहीं, this is only for understanding कि क्या इसको रिप्लेस करके कैपेसिटर भी यूज कर सकते हैं, एवरेज पावर उसमें भी तो जीरो होता है, बिल्कुल कर सकते हो, इक्वली इफेक्टिव होता है। ठीक है।
अब सुनिए, अब सुनिए, अब दो तरीके के चोक्स होते हैं, एक होते हैं एएफ चोक्स और एक होते हैं आरएफ चोक्स। बस इसके बारे में जितना जानना है उतना ही बताऊंगा, ज्यादा बकवास नहीं करूंगा, ठीक है। एएफ चोक्स होते हैं वो यूज किए जाते हैं for reducing low frequency alternating current. अरे यार Alternating Current का जो करंट होगा उसकी वैल्यू घटाना है ना, बिल्कुल, लेकिन फ्रीक्वेंसी भी तो होती है ओमेगा, तो अगर लो फ्रीक्वेंसी Alternating Current है तो उसके लिए एएफ चोक्स यूज करते हैं। बस इतना याद रखना, और कुछ नहीं, और कुछ नहीं याद रखना है। एक्चुअली इसमें जो है वो क्या यूज करते हैं, laminated, laminated soft iron cores. इस चीज को डायरेक्ट लिख लीजिएगा भाई साहब, इसको डिटेल में पढ़ाऊंगा तो टकरा जाओगे, आउटपुट कुछ नहीं मिलेगा उसका, क्योंकि भाई आज तक क्वेश्चन पूछा ही नहीं गया है। पूछा जाएगा तो डायरेक्ट एक चीज पूछा जाएगा, मैं ऑलरेडी डिटेल में आपको खोद के बता रहा हूं। और ये जो है आरएफ चोक्स वो क्या है, फॉर रिड्यूसिंग, क्या रिड्यूस किया जाता है, करंट, करंट रिड्यूस किया जाता है, वही तो डेफिनेशन था, हाई फ्रीक्वेंसी एसी। और इसमें क्या यूज करते हैं, ये होता है air filled, air filled, air filled choke, air filled chokes, हवा अंदर भरा रहता है। चलिए बताइए, आया समझ में यहां तक? रंजन नमस्ते नमस्ते। चलो यार एक मिनट बातें हो जाए, उसके बाद फिर पढ़ेंगे, ठीक है, एक मिनट बस। बताओ यार बायोलॉजी की तैयारी कैसे चल रही है, बायोलॉजी के मॉक टेस्ट में कैसे मार्क्स आ रहे हैं बताइए हमें। मतलब कहीं भी आप टेस्ट देते हो, कहीं भी देते हो, मतलब कैसी चल रही है तैयारी ये बताओ, बस इतना ही पूछ रहा हूँ, कैसी चल रही है तैयारी, क्या क्या खत्म हो गया, क्या क्या पढ़ रहे हो बताओ, ऐसे ही बताओ, एक मिनट बातें हो जाए।
अरे मस्त सर ये नहीं पूछ रहा हूँ यार, ए, अच्छी तैयारी चल रही है, बेटर वन फेटर वन पूछ रहे हैं भाई साहब, गजब करते हो आप लोग भी। मस्त सर, अच्छा कोई खराब थोड़ी बोलता है, जाना ना NEET के बाहर एग्जाम देके सौ लोग से पूछना, निन्यानवे लोग बोलेंगे अच्छा गया है, एक ही लोग बोलेगा नहीं अच्छा नहीं गया, ये थोड़ी होता है। वन शॉट कब चालू होगा वो विपिन सर बताएंगे यार। <laughs> ए, ससुरा मस्त है, ये है, अच्छा चल रहा है, मतलब यही जानना था तो हमको पूछते ही क्यों। चलिए अब स्टार्ट करते हैं ट्रांसफार्मर, जिसका था हमें इंतजार वो आ गया है हमारे सामने। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई साहब, ट्रांसफार्मर से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। चलो, ट्रांसफार्मर एक ऐसा डिवाइस है, as the name signify, transformer में ई आर को हटा दो तो ट्रांसफॉर्म मिलता है। ट्रांसफॉर्म मतलब क्या? अंग्रेजी बहुत वीक है सर, कोई बात नहीं, मतलब बताता हूं। ट्रांसफॉर्म मतलब होता है एक चीज से दूसरे चीज में बदलना। तो ट्रांसफार्मर कुछ ऐसा कर, करता होगा, बिल्कुल। तो ये क्या बदलता है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में? अल्टरनेटिंग वोल्टेज को बदलता है। It is a device used to change the alternating voltage, not alternating current, change the alternating voltage. बहुत बारीकी से, बहुत इजी तरीके से पढ़ाऊंगा भाई साहब, एक एक क्वेश्चन उखाड़ के फेंक दोगे। To change the alternating voltage. इसका फॉर्मूला याद करने में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होता है, इसलिए मैं जो पढ़ा रहा हूं उस तरीके से पढ़िएगा, निकल आएगा सब कुछ, मस्त मजा आ जाएगा। भूल भी जाओगे तो डिराइव कर लोगे। तो अल्टरनेटिंग वोल्टेज को चेंज करने के लिए, अच्छा कैसे चेंज होता है वो मैं बता रहा हूं, क्या करता है वो मैं बता रहा हूं। देखो इससे दोनों कर सकते हैं, दोनों चीज कर सकते हो, दोनों चीज कर सकते हैं मतलब सुनिए सुनिए, अगर तुम्हारे पास लो अल्टरनेटिंग वोल्टेज या बोल लो ईएमएफ है और उसको तुम कन्वर्ट करना चाहते हो, तुम्हारी जरूरतें कुछ इस तरीके से, तुमको हाई चाहिए, तो तुमको हाई अल्टरनेटिंग ईएमएफ चाहिए।
तो ऐसा काम जो ट्रांसफार्मर करता है उसको बोलते हैं step up transformer, step up transformer, step up transformer मतलब वोल्टेज को बढ़ा रहा है, तो इसको बोलते हैं कि ये ट्रांसफार्मर तो है लेकिन ये है स्टेप अप ट्रांसफार्मर, ठीक है। अगर इसका उल्टा हो तो, अरे भाई चेंज करता है ना, तो हाई को लो भी कर सकता है ये, तो अगर उल्टा हो तो हाई अल्टरनेटिंग ईएमएफ को अगर इसको चेंज करना है लो अल्टरनेटिंग ईएमएफ में, तो ये कहलाएगा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। पहले हाई वोल्टेज था, उसको डाउन कर रहा है, तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर भाई साहब इसका। और पहचानने आना चाहिए क्वेश्चन में कि कहां पे स्टेप डाउन है, कहां स्टेप अप है, इसलिए डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दो तरीके के ट्रांसफार्मर आपको पढ़ने हैं, step up and step down. अच्छा, इतनी बातें तो हमको समझ में आती ही हैं, लेकिन उसके बाद हम लोग ये समझते हैं कि इसका प्रिंसिपल क्या होता है, काम कैसे करता है। सबसे पहले तो इसका जो प्रिंसिपल है वो क्या है, ये म्यूचुअल इंडक्शन पे काम करता है। प्रिंसिपल क्या है, म्यूचुअल इंडक्शन। अब म्यूचुअल इंडक्शन मत पूछना क्या है सर, अरे यार तुम्हारा लैग होता है तो बताते ऐसे हो जैसे बम वम गिर गया, लैग हो गया सर। मेरा बायो वीक है सर, बहुत काम करना है, इलेवन का कुछ टॉपिक याद नहीं करना है, प्रॉब्लम आता है। मैं बता रहा हूँ क्या करो अंकित, ठीक है। कहीं के वीडियोस वगैरह देखने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नहीं देखना है। आपको क्या करना है, आपको चुपचाप जो एनसीईआरटी है बार बार उसको रीड करते रहो, सब कुछ याद हो जाएगा। वही एक तरीका है, ठीक है, आपका वो अच्छा हो जाएगा। चलो, शायद मेरी फिजिक्स में दिक्कत है, अरे तो पढ़िए भाई साहब। अब ठीक है तो बता दो यार, नहीं तो आप लोग ऐसे ऐसे लगता है कि मतलब मेरे पे ही मिसाइल अटैक हो गया, लैग हो रहा है, लैग हो रहा है, बता दो।
<laughs> शायद अब कुछ ठीक है, स्टार्ट करते हैं। चलो, तो जो काम करता है ट्रांसफार्मर वो कौन से प्रिंसिपल पे करता है? तो वो म्यूचुअल इंडक्शन पे करता है। अब म्यूचुअल इंडक्शन तो सर पढ़ा चुके हैं। इंडक्शन मतलब हुआ पैदा करना, म्यूचुअल मतलब होता है दो चीजें इन्वॉल्व है, ये पता है। और सर दो को कॉइल रहता था, दो अरेंजमेंट रहता था, वहां पे इंडक्शन करवाते थे। बिल्कुल। सुनिए, तो अगर एक रफ डायग्राम की बात करूं तो कुछ इस तरीके से मैं इसको बनाना चाहूंगा। देखो देखो, तुम्हारे पास क्या होता है, रेक्टेंगुलर कॉइल्स होते हैं। क्या होते हैं? रेक्टेंगुलर कॉइल्स होते हैं, बहुत होते हैं। मैं ऐसे करके तुमको दिखा रहा हूं, बस दो दिखा रहा हूं, ट्रांसफार्मर का पार्ट दिखा रहा हूं भाई साहब, जो इंपॉर्टेंट है जितना आपको जानना है। ये रेक्टेंगुलर कॉइल्स क्या होते हैं? सॉफ्ट आयरन्स के होते हैं, रेक्टेंगुलर होते हैं, ध्यान रखिएगा। अब यहां पे एक चीज लपेट दिया जाता है, क्या? कॉइल, इस साइड में, और यहां पे भी एक कॉइल लटका दिया जाता है ऐसे, ठीक है। जो लेफ्ट साइड आपको दिख रहा है उसको हम लोग बोलते हैं primary coil. Primary coil externally जो भी चीजें हम करते हैं वो प्राइमरी कॉइल में करते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्राइमरी कॉइल, ठीक है, ठीक है। और इसको बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल। काम करते हैं उसको बोलते हैं प्राइमरी कॉइल। मतलब सर, अरे मतलब ये कि अगर तुम कोई भी करंट दे रहे हो बाहर से किसी डिवाइस से, तुम इसमें दोगे, प्राइमरी कॉइल में दोगे, तो यहां से हम लोग क्या करते हैं, एक एसी सोर्स लगा देते हैं। यहां पर प्राइमरी कॉइल में लगाते हैं, ध्यान दीजिएगा एक एक चीज तभी क्वेश्चन बनेगा, नहीं तो हमेशा कंफ्यूज रहोगे ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन में। यहां पे होती है एसी सप्लाई। अब क्या एसी सप्लाई है तो Alternating Current आएगा? बिल्कुल। अगर Alternating Current आएगा, सुनिए, अगर Alternating Current आएगा तो क्या वो कांस्टेंट है? नहीं। इसमें नहीं करंट पास करवाए हो, इसमें करंट पास करवाए हो अल्टरनेटिंग, तो करंट इज वेरिएबल। तो करंट इसमें वेरिएबल हो गया तो इसके वजह से क्या आता है, इसमें भी करंट आ जाता है। तो देखो म्यूचुअल इंडक्शन से काम कर रहा है, इसमें करंट पास नहीं करवाए, इसमें करंट वेरी करवा दिए, एसी सप्लाई लगा के इसमें करंट आ जाएगा क्योंकि पास में है, म्यूचुअल इंडक्शन पढ़ा चुका हूं। बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें जो ईएमएफ है उसको मैं बोल रहा हूं ईपी है, पी से प्राइमरी, और इसमें जनरेट हुआ इसके वजह से तो इसको बोल रहे हैं ईएस। ठीक है, बहुत सही। अब मेरी बात सुनिए कि ये जो बीच में तुम लैमिनेटेड कॉइल लगाए हो, ये वाला, ये वाला सॉफ्ट आयरन का, ये लैमिनेटेड होता है। क्यों होता है बता रहा हूं, ये पूछा जाता है आपसे। अरे लेमिनेशन करवाते हो ना यार, जैसे कोई सर्टिफिकेट मिलता है, क्यों करा, कराते हो वो? ताकि वो फटे नहीं, उस पर दाग ना लगे। वैसे सॉफ्ट, सॉफ्ट आयरन को लेमिनेशन करवा दिया जाता है प्लास्टिक से, ऐसा क्यों? या फिर किसी और चीज से, ऐसा क्यों? अगर तुमने इसमें Alternating Current पास करवाया, करंट फ्लो हो रहा है, तो इतनी समझ में तो आ रही है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जनरेट होंगे। तो इस सॉफ्ट आयरन कोर को तुमने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के प्रेजेंस में रख दिया है। जब मैं पढ़ा रहा था मैग्नेटिज्म तो मैंने बताया था अगर मैग्नेटाइजिंग फील्ड के प्रेजेंस में रख दोगे तो क्या होगा, ये मैग्नेटाइज हो जाएगा, इसके पास मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज आ जाएंगी। और जब इसको हटा दोगे करंट को तो ये क्या होगा, डीमैग्नेटाइज हो जाएगा। और मैग्नेटाइज होने में और डीमैग्नेटाइज होने में कुछ पावर लॉस होता था जिसको बोलते थे हिस्टेरेसिस लॉस, याद आ रहा है? तो उस लॉस को हटाने के लिए हम लोग यहाँ पे soft iron cores laminated use करते हैं ताकि एनर्जी लॉस मत हो। लिख लीजिएगा जो मैं बोला हूं, पूछा जाता है। ये तो एक बेसिक सा तुम्हारे पास अरेंजमेंट हुआ। इसमें कॉपर के भी कॉइल्स यूज किए जाते हैं, कॉपर के भी कुछ कॉइल्स यूज किए जाते हैं, जिसके वजह से क्या होता है, कुछ एनर्जी लॉस होता है। तो उससे लॉस ना हो इसलिए हम लोग कॉपर के थिक वायर्स यूज करते हैं। लिख लीजिएगा, लिख लीजिएगा, ठीक है, इतनी बात समझ में आती है सर। अब इसमें मैं नंबर ऑफ टर्न्स, अरे भाई कॉइल्स है ना ये, तो नंबर ऑफ टर्न्स मैं मान लेता हूं इसमें कितने हैं, एनपी है, और इसमें मैं नंबर ऑफ टर्न्स मान लेता हूं एनएस है, मतलब दोनों में अलग अलग है नंबर ऑफ टर्न्स। अरे कॉइल के यार, ठीक है। एक बात बताओ, इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, कांस्टेंट है। कोई घूम रहा है क्या, ये रोटेट कर रहा है क्या? नहीं। फ्लक्स क्या होता है? फ्लक्स होता है बी ए कॉस थीटा, थीटा पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है।
ठीक है। एरिया पे कोई फर्क पड़ रहा है क्या? इसकी एरिया चेंज कर रहे हैं क्या? नहीं, ये फिक्स्ड है यहाँ। ये बी वेरी कर रहा है जिसकी वजह से यहाँ पे फ्लक्स आ रहा है, बिल्कुल। अगर मान लो, सुनिएगा मेरी बात बहुत ध्यान से, इसमें वेरी करवाया तो इसमें ईएमएफ आया, इसमें Alternating Current लगा दो और इसमें प्रोड्यूस करवाना हो तब भी उतना ही आएगा इसमें ईएमएफ। क्यों? क्यों? सुनिएगा सुनिएगा, जो लेंस लॉ है हमारा ये बोलता है कि जो ई होता है वो क्या होता है, magnitude d phi by B D T. अब इसके वजह से इसमें ईएमएफ प्रोड्यूस करवा, चाहे इसके वजह से इसमें ईएमएफ प्रोड्यूस करवा, ठीक है। अगर मैं एक टर्न की बात करूँ तो फ्लक्स सेम होगा। देखो इसमें जितने भी कॉइल्स यूज हुए हैं, टर्न्स यूज हुए हैं, सबकी एरिया ए ही है। इसमें भी जितने भी टर्न्स यूज किए हैं सबकी एरिया ए ही है, बस नंबर ऑफ टर्न्स अलग-अलग है। तो अगर मैं बोलूं कि ये होगा बी ए कॉस थीटा, तो ए तो चेंज नहीं हो रहा, पर टर्न, पर टर्न बोल रहा हूं मैं, पर टर्न बोल रहा हूं, बिल्कुल पर टर्न बोल रहा हूं, क्योंकि भाई अगर पर टर्न में इंक्लूड नहीं करूंगा तो इसमें क्या होगा, जैसे मान लो कि इसके वजह से इसमें कितना आ रहा है फ्लक्स, मान लो एक कॉइल में बी ए, तो इतने कॉइल में कितने आएगा, तो B A into N S बोलोगे, और इसके वजह से इसमें अगर मैं बोलूंगा तो आप कितना बोलोगे, बोलोगे बी ए, लेकिन इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं, एनपी है, तो दोनों में फ्लक्स अलग अलग हो जाएगा, लेकिन पर टर्न अलग अलग नहीं होगा, क्योंकि पर टर्न में तुम ये मल्टीप्लाई नहीं करोगे, एनपी और एनएस, और दोनों में ईएमएफ सेम जनरेट होगा। क्यों पर टर्न, क्यों पर टर्न वाला तो समझा दिया, क्योंकि ये बोलता है कि वो फाइव ई पे डिपेंड करता है बस ई, और पर टर्न करेंगे तो दोनों के लिए फाइव ई सेम है, B A into cos theta, theta बदल नहीं रहा, बता दिया, एरिया सबका सेम ही है, बी बदल नहीं रहा है, समझ रहे हो ना, बिल्कुल। तो अगर मैं पर टर्न ईएमएफ बात करूँ तो लेंस लॉ के हिसाब से पर टर्न ईएमएफ, तो ईएमएफ इसमें ईपी है, पर टर्न मतलब क्या, नंबर ऑफ टर्न इसमें कितने, एनपी इज इक्वल टू, इसमें पर टर्न ईएमएफ कितना है, इसमें ईएमएफ जनरेट हो रहा है ईएस, ईएमएफ है ये बाई एनएस, यही हो गया भाई साहब तुम्हारे पास बहुत खतरनाक EP by NP is equal to ES by NS. ये चीज याद है तो उखाड़ के फेंक दोगे सब कुछ। हाँ सर ठीक है, यहां तक तो बातें ठीक थी। मुझे एक बात बताइएगा, कि यहां पे जो भी एनर्जी जनरेट होगी, क्या यहां पे एनर्जी आएगी? अगर मैं एज्यूम कर दूं कि नो एनर्जी लॉस है, बोलोगे हाँ एनर्जी कंजर्व्ड होती है, तो in a given time T अगर मैं बोलूं कि यहां पे एनर्जी कितनी प्रोड्यूस हुई, तो आप बोलोगे क्या, आप बोलोगे क्या, rate of work done, rate of power is called energy. अरे यही रेट ऑफ पावर ही तो एनर्जी होता है, बिल्कुल हाँ। तो इसमें पावर कितना जनरेट हुआ सर? मान लो इसमें at a given instant T तुम्हारे पास पावर इतना आया, ईपी इंटू आईपी। क्यों? अरे भाई क्योंकि पावर क्या होता है, V into I, तो वही तो क्या हूं, V को क्या लिखा हूं, voltage, EP into I for a period of T, rate of power that is energy. यहां जो एनर्जी लॉस हुई यहां पे गेन होगी, क्योंकि बाहर एनर्जी लॉस मैंने जीरो माना है, यही एजम्पशन है। यहां मिलेगा इसको कितना, इसको मिलेगा तुम्हारे पास E S into I S for a given time T. तो ये और ये कैंसिल हो गया, तो यहां से तुम्हारे पा-, पास क्या आया, E P into I P is equal to E S into I S. बहुत इंपॉर्टेंट अगेन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई साहब। अब इसको देखो, ये जो मैं लिखा हूं इसको देखो, इसको देखो, मैं जो लिखा हूं E P by N P is equal to E S by N S. अगर मैं इसे ई एस फाइंड करना चाहूं तो ई एस क्या होगा, ई एस होगा तुम्हारे पास, देख लो ये हो जाएगा तुम्हारे पास N S by N P into E P. भाई ये जो चीज है ना उसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो, पूछा जाता है डायरेक्ट, बच्चे को पता नहीं होता निकाले क्या, तो ये पता होना चाहिए। ये वाली जो चीज है, ये वाली चीज, इसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। ठीक है, अब यहां तक तो बातें समझ में आ ही रही थी, तब तक हमको यह समझ में आ गया कि एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर अब हमको समझना है, क्योंकि एक्चुअल प्रैक्टिस में एफिशिएंसी 100% नहीं हो सकती, हमेशा कुछ ना कुछ लॉस होगा पावर का। तो एक्चुअल लाइफ में जो एफिशिएंसी होती है ट्रांसफार्मर की कुछ इस तरीके से डिफाइन कर जाती है इस वाले टर्म से, and this will be equal to output power by input power. मतलब तुमने इनपुट कहां दिया है?
प्राइमरी कॉइल में। वहाँ पावर कितना होगा? वहाँ पे जो वोल्टेज है और वहाँ पे उस समय जो करंट आ रहा है। आउटपुट कहाँ मिलेगा? सेकेंडरी कॉइल में। इसके वजह से क्या जनरेट हुआ था? ईएस जनरेट हुआ था और इनटू आईएस। अरे यार V इंटू आई किया हूँ बस, V को यहाँ पे ई दिखाया हूँ, V इंटू आई ही तो पावर होता है बिल्कुल। This is the efficiency of the transformer. तीन फॉर्मूले हैं भाई साहब। पहला फॉर्मूला तुम्हारे पास क्या है? पहला फॉर्मूला तुम्हारे पास क्या है, सुनिएगा। पहला फॉर्मूला है तुम्हारे पास कि EP by NP is equal to ES by NS। दूसरा क्या है तुम्हारे पास, EP into IP is equal to ES into IS। ये क्या डिनोट करता है? एनर्जी कंजर्वेशन। ये क्या करता है? पर टर्न सेम ईएमएफ प्रोड्यूस होना चाहिए। और तीसरा तुम्हारे पास इफिशियंसी। अगर ये तीनों फॉर्मूला आपको पता है ना भाई साहब, और थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लोगे तो हो ही नहीं सकता कि तुमसे ट्रांसफार्मर का क्वेश्चन बने ही नहीं, जरूर बनेगा। चलिए बताइए यहाँ तक समझ में आया? अगर यहाँ तक समझ में आया तो उसके बाद फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। शिवानी पाल सर, केमिस्ट्री को कैसे अच्छे कवर करे फिजिकल केमिस्ट्री में? फिजिकल केमिस्ट्री में जो भी आपने पहले के हैंड रिटन Notes बनाए होंगे उसको बार बार पढ़िए, ठीक है, और पीवाईक्यू उसको बार बार बनाइए, बस और कुछ नहीं करना, कुछ मत छुइए। अगर मान लो फिर से हो जाता फिर उसको बार बार बनाइए। क्वेश्चन फिजिकल केमिस्ट्री से पीवाईक्यू से ही बनेगा और कुछ नहीं करना है। रिया खत्री, हेलो सर, मैं बैच की स्टूडेंट हूँ आपकी, यू आर बेस्ट सर। अरे थैंक यू सो मच। चलो चलो रुको यार, थोड़ा सुस्ताने दो। क्या करने लगे सर, योगा टीचर, अरे जय हो रामदेव। <laughs> चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने रहा ये NEET 2007 का क्वेश्चन है, सुंदर क्वेश्चन है और बेहतरीन क्वेश्चन है। A transformer is used to light a 100 watt and 110 volt lamp from a 220 volt mains. सुनिएगा मेरी बात, सुनिएगा मेरी बात। पावर सप्लाई कहां देते हैं? प्राइमरी कॉइल में। प्राइमरी कॉइल में जो वोल्टेज होता है वही दिया आपका है। क्या होता है? ईपी होता है। मैं अप्रोच बता रहा हूं ताकि आप कंफ्यूज मत हो। मतलब ये ईपी की वैल्यू दी है 220 वोल्ट, इसको यूज करके लाइट किया गया है 100 वाट और इतना का लैंप। जो प्राइमरी कॉइल में जनरेट होता था उसके वजह से सेकेंडरी कॉइल में हम लोग ईएमएफ जनरेट करवाते थे, और उस कॉइल के पास में अगर कोई लैंप लगा दे तो वो जल जाएगा, क्योंकि भाई साहब उसमें करंट आ जाएगा इसके होने की वजह से। तो इसको यूज करके किसमें जलाया जाएगा? सेकेंडरी कॉइल में ना यार, सेकेंडरी कॉइल में ईएमएफ आएगा। उसी सर्किट में क्या है तो वो लगा दो, क्या बल्ब लगा दो, वो जल जाएगा। तो ये जो तुम्हारे पास दिया हुआ है वो पावर दिया है किसमें? सेकेंडरी कॉइल में। ये सब निकालने आना चाहिए तभी, नहीं तो गलत करके आओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। और ये लैंप कहां लगा हुआ है? सेकेंडरी कॉइल में। तो ये क्या दिया हुआ है? ई एस दिया है 110। मेन करंट क्या होता है? अरे मेन पावर सप्लाई में जो करंट है कहां करते हैं? प्राइमरी कॉइल में। तो ये आईपी की वैल्यू दी है तुम्हारी। इफिशियंसी पूछा तो इफिशियंसी कितनी होगी? आउटपुट पावर, आउटपुट पावर साफ साफ दिया हुआ है देखो। अरे यही तो होता है ना यार आउटपुट पावर जो सेकेंडरी कॉइल में होता है, बिल्कुल 100 बाय इनपुट पावर कितना होता है? ईपी इंटू आईपी, देख लो। अरे V into I R, V I, V I, power is equal to V I, कुछ नहीं याद करना, ईपी आईपी कहां से आ गया? अरे power is equal to V I, V के जगह ई लिख दिया हूं बस। सेकेंड प्राइमरी कॉइल में कितना? V इंटू आई लिखो, वी के जगह ई लिख दो, अरे वी को ई से डिनोट किया है बस, ठीक है, हो गया 220 इंटू 0.5। लेकिन देखो परसेंटेज में पूछ रहा है तो इंटू 100 करना होगा। अच्छा अब देखो यहां से एक जीरो और एक जीरो कैंसिल हो गया, तो ये तुम्हारे पास कितना आया? एक हजार बाई बाईस इंटू पांच बाई दस, मतलब इतना हो गया।
अब ये हुआ तुम्हारे बार दो बार में, ये तुम्हारे बार में कितना गया, ग्यारह बार में। तो ये देखो कट्टम कुट्टम करोगे तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि 90 के अप्रॉक्स ये आ रहा है, तो आ गया 90% आंसर। इफिशियंसी कितनी होगी, 90% होगी। Option number B will be correct. ये पहचानने आनी चाहिए बात भाई, नहीं तो पागल हो जाओगे, सही बता रहा हूं। यही सारे बच्चे चीज नहीं पहचान पाते, तो मैं तरीका बताऊं अप्रोच करने का कैसे पहचानते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 1998 का क्वेश्चन, अ स्टेप अप ट्रांसफर, और ये पढ़ाई नहीं इस पे न्यूमेरिकल, अरे यार सारा कॉन्सेप्ट बता दिया, स्टेप अप लिख दिया तो घबरा मत जाइए। Operates on a 220 volt line and supplies a load of 2 ampere. समझिए समझिए, एक ट्रांसफार्मर है वो ऑपरेट कर रहा है इतने लाइन पे, ऑपरेट करवाने के लिए कहां पे ईएमएफ दिया जाता है, प्राइमरी कॉइल में। तो ये क्या दिया हुआ है तुम्हारे पास, ईपी दिया हुआ है, and supplies a load of 2 ampere. इसके वजह से कहां कुछ जनरेट होता है, सेकेंडरी कॉइल में। तो ये सप्लाई किया कितना, 2 एम्पियर, मतलब इसके वजह से 2 एम्पियर आया, तो कहां आता है, सेकेंडरी कॉइल में। तो ये तुम्हारा दिया हुआ आई एस। भाई बहुत बारीकी से बता रहा हूं, कसम बता रहा हूं, कहीं जाके पढ़ लेना भाई साहब, इतना इजी Alternating Current कहीं पढ़ लिए तो बोलना भाई साहब कि हाँ सर वहां ज्यादा समझ में आ गया। सही बता रहा हूं, इतना इजी तरीके से कोई नहीं पढ़ाएगा, सच बता रहा हूं। खैर अब देखो क्या है, ratio of the primary and secondary winding, मतलब ratio of primary and secondary winding कितने हैं, वन बाई ट्वेंटी फाइव। तो करंट इन द प्राइमरी, सर इसमें कुछ है <laughs> इसमें कुछ है क्या भाई साहब, कुछ भी नहीं है इसमें। अरे हमको पता है कि EP by NP is equal to ES by NS होता है। करंट पूछा है ना, अच्छा करंट में क्या रिलेशन होता है, तीन ही तो फॉर्मूला है यार, I EP into IP is equal to ES into IS. तुमको निकालना क्या यार, करंट इन द प्राइमरी, अच्छा तुमको ये निकालना है, ये वाली चीज। ईपी दी हुई है 230 इंटू आईपी निकालना है, ईएस नहीं दिया, आईएस दिया है 2 इंटू ईएस मिल जाए तो काम तमाम हो जाए। अच्छा तो यहां से क्या आएगा, देखो यहां से आएगा EP by ES is equal to NP by NS. NP by NS दिया है वन बाई ट्वेंटी फाइव, ईपी भी पता है तुमको, देखो 230, तो यहां से ईएस आ जाएगा, देखो 230 by ES is equal to one by twenty five. तो यहां से ईएस की वैल्यू कितनी आ गई भाई साहब, ये 25 इंटू टू थर्टी आ गई।
तो यहां से कितना हो गया देखो 230 into IP is equal to ES, 25 into two thirty into two आ गई। तो ये और ये कैंसिल हो गया, तो आईपी की वैल्यू देखो 25 इंटू टू पचास एम्पियर आ गया। कितना आ गया? 50 एम्पियर आ गया। Option number B will be correct. अरे बात समझ में आई सर, बात समझ में आई। चलो झमा झम करके बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलो इस क्वेश्चन को देखो, NEET 2014 का क्वेश्चन है। तीन फॉर्मूले हैं भाई साहब, तीनों से क्वेश्चन उखाड़ डालोगे, बस आईपी ये सब, आईपी एनपी ये सब पहचानने आना चाहिए। एक ट्रांसफार्मर है जिसकी एफिशिएंसी इतनी है, is working on 200 volt and 3 kilowatt power supply. बाहर से पावर सप्लाई कहां दिया जाता है? प्राइमरी में दिया जाता है। तो ये तुम्हारे पास दिया हुआ है, ये तुम्हारे पास दिया है प्राइमरी में, प्राइमरी में पावर दिया हुआ है तुम्हारे पास 3 किलो वाट, और ये क्या दिया हुआ है? ईपी दिया हुआ है 200 वाट। यही पहचानना है भाई साहब बस। Current in the secondary coil मतलब आईएस दिया हुआ है, तो साफ साफ लिखा है। वोल्टेज अक्रॉस सेकेंडरी कॉइल मतलब क्या दिया है, पूछ रहा है ईएस पूछ रहा है, और current in the primary coil IP पूछ रहा है कितना होगा आपसे। अच्छा इफिशियंसी गिवन है देखो 90%। अच्छा इफिशियंसी होता कितना है भाई साहब, इफिशियंसी होता कितना है? Efficiency 90 by hundred is equal to output power by input power. Output power क्या होता है? ES into IS, IS की वैल्यू दी है तुम्हारे पास, बाय इनपुट पावर 3 किलोवाट दिया है। देखो इनपुट पावर यही है ना यार जो प्राइमरी कॉइल में होता है, बिल्कुल। तो ये 3 इंटू टेन का पावर 3 लिखोगे क्योंकि किलोवाट लिखा हुआ है। खेलम खेलाई करो भाई, करते हैं सर, ठीक है। ये दो जीरो यहां दो जीरो कैंसिल, एक जीरो बच रहा है। ये तीस इंटू नब्बे, ये हुआ नब्बे इंटू तीस, और इसको छह को इधर ले आओ तो ये हो गया। कैलकुलेशन गलत होगा तो बता देना यार, मैं आपके सामने कर रहा हूं, ठीक है। चलो तो ये हो गया तुम्हारे पास, पांच बार में जाएगा तो यहां से ईएस की वैल्यू आ गई तुम्हारे पास कितनी, नौ सौ पचास, सॉरी नाइन फाइव जो फोर्टी फाइव, चार सौ पचास वोल्ट। तो ईएमएफ कितना आएगा सेकेंडरी कॉइल में, 450 आएगा। ए और डी तो नहीं हो सकता, या तो बी होगा या तो सी होगा। अच्छा मतलब और संघर्ष करना ही पड़ेगा यार, चला कोई बात नहीं। अच्छा चलो एक और रिलेशन पता है, EP into IP is equal to ES into IS. IP चाहिए ना यार, ये चाहिए, तो आईपी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ES into IS, ES into IS मतलब 450 इंटू 6 बाई ये ईपी आ जाएगा 200।
ये और ये कैंसिल हो गया, ये तीन बार में गया, ये दस बार में गया, ये हो गया 4.5 और ये हो गया 4.5 इंटू थ्री, ये कितना हो गया भाई साहब, ये हो गया 13.5 एम्पियर। ऑप्शन में दिख रहा है क्या? हाँ, option number C will be correct, option number C will be correct. चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हर क्वेश्चन में एक नया चीज सीखोगे भाई साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन 2007 का, ये तो लुल्ली क्वेश्चन है भाई साहब, थोड़ा सा घुमाया है बस। प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल्स ऑफ ट्रांसफार्मर इतना इतना टर्न, मतलब एनपी की वैल्यू दी हुई है इतने टर्न्स है प्राइमरी कॉइल में, और एनएस की भी वैल्यू दी है कितने हैं 1500। If the magnetic flux link with the primary coil is this, where phi naught is a constant, याद रखिए आउटपुट वोल्टेज बताना है सेकेंडरी कॉइल के क्रॉस में। <laughs> ये कोई क्वेश्चन है यार, आउटपुट वोल्टेज बताना मतलब ईएस की वैल्यू आपको बतानी है। <clears throat> प्राइमरी कॉइल में लगाए हैं ये फ्लक्स, तो प्राइमरी कॉइल में अगर तुम ये फ्लक्स लगाए हो तो इसमें कितना इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होगा उसका मैग्नीट्यूड, तो आप बोलोगे d phi by d t, magnitude बोल रहा हूं, ये क्या आएगा ईपी, क्योंकि भाई साहब ये प्राइमरी कॉइल में लगाया गया, यही तो होता है ना यार। तो ये तो कांस्टेंट है, देखो लिखा हुआ है, तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो, इसका कितना हो जाएगा टी के रेस्पेक्ट में करना है तो ये हो जाएगा फोर, मतलब ये ई ए ईपी की वैल्यू दी हुई है फोर। अब क्या है भाई साहब, EP by NP, four by NP is equal to ES by NS, मतलब इतना भाई ये और ये कैंसिल हो जाता है और ये और ये भी कैंसिल हो जाता है, फाइव थ्री जा थर्टी, बिल्कुल, तो थर्टी इंटू फोर कितना हो गया एक सौ बीस हो गया, तो ई एस की वैल्यू कितनी हो गई एक सौ बीस वोल्ट हो गई। Option number A will be correct. अब लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है, NEET 2021 में आया हुआ है भाई साहब। कल मैंने करवा दिया था एक Alternating Current पे क्वेश्चन, क्वालिटी फैक्टर पे जाए वो भी करवा दिया, और ये तीसरा क्वेश्चन 12 नंबर का क्वेश्चन बस Alternating Current से पूछा गया था, और देखो कितना इजी तरीके से कवर। बस ये लास्ट क्वेश्चन, फिर लेक्चर खत्म। बनाइए बनाइए आप लोग। Anmol Bharti, hi sir, good evening, you are doing great, great content sir, I I am doing better by you. अरे अरे स्टे ब्लेस्ड भाई, स्टे ब्लेस्ड, एकदम मस्त कबाड़ देना इस बार इंटरव्यू में मिलते हैं डायरेक्ट। हाँ।
Anmol Bharti, keep teaching us with same energy always, just here to see you, support you, प्रणाम। अरे खुश रहो भाई साहब, हमेशा खुश रहो, बहुत तरक्की करो। मिलते हैं इंटरव्यू में, फोड़ना है तुम्हें अनमोल, याद रखना। चलो आराम से करो इस क्वेश्चन को, लास्ट क्वेश्चन है। इतना लेट लग रहा है यार, 10 सेकंड का क्वेश्चन है ये। चलिए देखिए इस क्वेश्चन को, NEET 2021 का क्वेश्चन है भाई साहब, खूबसूरत बेहतरीन क्वेश्चन है, एकदम लुल्ली क्वेश्चन है। एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, कोई ट्रांसफार्मर रहे, ट्रांसफार्मर तो है ना, is connected to an AC mains supply of इतना। तो एसी सप्लाई किसमें देखते हैं? प्राइमरी कॉइल में, मतलब ये ईपी दिया हुआ है। Is made to operate at 11 volt 44 watt lamp, जिसके वजह से एक लैंप ऑपरेट कर रहा है इतने पर। तो भाई 220 वोल्ट का तो तुमने सप्लाई दिया, लेकिन ऑपरेट तुमने करवाया 11 वोल्ट पे, वो तुम कहां करवा सकते हो? सेकेंडरी कॉइल में ना यार, इसमें तो तुमने दिया ही है 220 वोल्ट, इसलिए इसको स्टेप डाउन बोला है। देख लो, दिया 220 वोल्ट लेकिन 11 वोल्ट पे तुम सेकेंडरी कॉइल में काम करवा रहे हो। देखो वोल्टेज को क्या किया है, डाउन कर दिया, उसी को तो बोलते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, इसलिए यहां पे लिखा हुआ है।
और जहां पे सेकेंडरी कॉइल में लैंप लगाया हो वो कितना पावर कंज्यूम कर रहा है, 44 वाट कर रहा है। अच्छा, मतलब पावर इन सेकेंडरी कॉइल दिया है 44 वाट, ठीक है। कोई भी पावर लॉस एज्यूम नहीं करना है, जो कि हमेशा की कहानी है। तो करंट इन प्राइमरी सर्किट बताना है। जो भी पावर प्राइमरी में होगा वही किसमें जाएगा, सेकेंडरी में जाएगा, बताया था ना, ठीक है। तो इसमें कितना जाएगा प्राइमरी में, EP into IP is equal to ES into IS, वही क्या है, power in secondary coil, that is 44। EP की वैल्यू पता है तुमको 220, तो 220 into IP is equal to 44, तो यहां से आईपी की वैल्यू कितनी आ गई, 44 बाई 22 इंटू 10, ये हो गया तुम्हारे पास 2, ये हो गया 0.2 ampere. Option number first will be correct. और यहां पे खत्म हुआ पूरा Alternating Current. होप कि बहुत बेहतरीन तरीके समझ में आया होगा Alternating Current. मैंने कोशिश किया है कि बहुत अच्छे से आपको समझा पाऊं और मुझे लग रहा है कि शायद मैं कामयाब उसमें हो चुका हूं। चलिए बताइए, Alternating Current में मजा आया? अब कल बैठेंगे डायरेक्ट ईएम वेव्स वन शॉट में करवा देंगे, आप लोग जरूर आइएगा। कल के लेक्चर में ईएम वेव्स खत्म हो जाएगा, कल वन शॉट लेक्चर लगेगी। बताइए कैसा लगा आपको? बिल्कुल बिल्कुल, जितने लोगों ने आंसर दिया है, ए दिया है आंसर 0.2 एम्पियर, बिल्कुल सही दिया है। हाँ हाँ, झमाझम शाहिद भाई। चलो शाहिद, डर खत्म हो गया इस चैप्टर का। देखिए गुलाब और चुम्मा दोनों दे रहे हैं। अरे हाँ हाँ, अब तो लीगल है, अब क्या दिक्कत है, हमें को प्रपोज मारिए। फर्स्ट टाइम पढ़ा, मजा आया, चलो चलो अच्छा हुआ। ए बी ड्रीम बहुत मजा आया, चलो बहुत से। अंकिता बहुत क्लियर हो गया, चलो। सृष्टि बहुत अच्छा लगा, अंकित फैंटास्टिक लगा। चलिए फिर जरूर आइए कल, कल ईएम वेव्स वन शॉट में करवाएंगे, ठीक है ना, और मजा आ जाएगा भाई साहब। ईएम वेव से पता है 2021 में 8 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था ईएम वेव से, सोचो 1.5 घंटा में खत्म कर दोगे आराम से मेरे साथ।
चलो फिर चलते हैं, घबराइएगा नहीं, आराम से पढ़ते रहिए। इस टाइम पे एंजाइटी आती है, उसको कंट्रोल करना है और बस पढ़ते रहना, बढ़ते रहो, जैसे पहले पढ़ रहे थे उसी स्पीड से पढ़ते रहो, सब कुछ आराम से हो जाएगा, समझे? चलो फर्स्ट टाइम ईएम वेव पढ़ोगे, अच्छा इतने बड़े बड़े चैप्टर्स पढ़ के बैठो और अब ईएम वेव्स नहीं पढ़े। नहीं नहीं, ईएम वेव्स के बाद ऑप्टिक्स स्टार्ट नहीं होगा, modern physics. Thank you sir दिल से, अरे अरे गजब। चलो फिर टट्टा।